Hello good evening students, सभी प्यारे बच्चों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल एएम इंस्टीट्यूट में। तो बेटा जैसा कि आज संडे है और संडे की क्लास में आपको Maths Pedagogy की क्लास होती है, तो सभी बच्चे जल्दी जल्दी लाइव आ जाइए और आज मैं सेशन स्टार्ट करता हूँ आपके Maths Pedagogy का। तो बेटा Maths Pedagogy में जैसे कि मैंने आपको लास्ट थ्री क्लासेस करवाई हैं, उनमें बहुत से अच्छे अच्छे क्वेश्चन आप लोगों को करवाए हैं, ठीक। तो उसी के आगे बढ़ते हैं बेटा, इसके प्रोसेस में आगे। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं आज स्क्रीन पर जो आपकी पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है, लिखा है बेटा निम्नलिखित में से कौन सी स्वमूल्यांकन की गणितीय तकनीक है। बेटा स्वमूल्यांकन की गणितीय तकनीक कौन सी है? Which of the following is the mathematical technique of self assessment. तो बेटा ऑप्शन ए लिखा हुआ है पूछताछ करना, ऑप्शन बी लिखा हुआ है तुलना करना, ऑप्शन सी लिखा है स्वविश्लेषण और ऑप्शन डी लिखा हुआ है सभी को। इंग्लिश में भी हम लोग देख पा रहे हैं क्वेश्चन, इंग्लिश में लिखा हुआ which of the following is the mathematical technique of self assessment. तो बेटा इसमें क्या लिखा हुआ है कि इसमें हम लोगों को क्या करना, टू इंक्वायरी करना, कंपेयर करना, सेल्फ एनालाइज करना और ये सारी चीज़ें इसमें बेटा है। और आप सभी को मतलब लास्ट ऑप्शन, अब देखो इसमें क्या है, पूछताछ करना भी शामिल होता है, तुलना करना भी शामिल होता है, स्वविश्लेषण करना भी शामिल होता है, ये सारी चीज़ें इसमें क्या होती हैं बेटा, कंबाइंड होती हैं, ठीक। तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बेटा डी राइट, ठीक। इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा बेटा, डी राइट हो जाएगा, ठीक। तो हम लोग ऑप्शन इसका लगा देंगे डी, ठीक। इसका ऑप्शन क्या लगा दिया जाएगा, डी राइट बेटा, ठीक। आप सभी को ये इसमें क्या हो जाता है, शामिल हो जाता है बेटा, क्योंकि इसमें पूछताछ करना शामिल होता है, तुलना करना शामिल होता है, स्वविश्लेषण करना शामिल होता है। तो बेटा ऑप्शन नंबर हो जाएगा क्या, डी राइट हो जाएगा। सबको क्लियर हो गया, ठीक। चला जाए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बेटा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, ठीक। देखते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा क्या लिखा हुआ है, देख रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा गणित के सीखने के मूल्यांकन के सिद्धांत से संबंधित नहीं है, ठीक। तो बेटा इसमें हम लोग ऑप्शन पढ़ रहे हैं, देखो ऑप्शन, तीनों ऑप्शन देखिए, चारों ऑप्शन देखिए क्या लिखा हुए हैं, चारों ऑप्शन देखेंगे ध्यान से। चारों ऑप्शन बेटा क्या लिखे हुए हैं, पहला लिखा है, पहला लिखा हुआ है सामग्री का सिद्धांत, ठीक। तो सामग्री मैथ में होती है। अधिगम का सिद्धांत दूसरा, हम लोग ये भी जानते हैं कि अधिगम का सिद्धांत भी इसमें क्या होता है, शामिल होता है बेटा, ठीक। तीसरा लिखा है पक्षपात का सिद्धांत और चौथा लिखा हुआ निष्पक्षता का सिद्धांत। ये principle of content, principle of learning, principle of partiality and principle of impartiality. तो बेटा इसका ऑप्शन हो जाएगा सी राइट, क्योंकि मैथ में हम लोग पार्शियलिटी नहीं कर सकते कि किसी एक अलग बच्चे को हम अलग लेकर आएँ और उस अलग बच्चे को अलग से सिखाएँ, तो पार्शियलिटी नहीं की जा सकती, इसलिए इसका ऑप्शन हो जाएगा बेटा सी राइट। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी राइट। सारे बच्चों को क्लियर हो रहा, सबको समझ में आ रहा, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बेटा सी राइट। क्यों? क्योंकि मैथमेटिक्स के मूल्यांकन में, इवोल्यूशन में, which of the following is not a principle of assessment of mathematics learning, तो बेटा इसमें क्या होता है कि प्रिंसिपल ऑफ कंटेंट इसमें शामिल होता है, प्रिंसिपल ऑफ लर्निंग इसमें शामिल होता है, प्रिंसिपल ऑफ पार्शियलिटी। तो सारे बच्चों को क्लियर हो गया होगा, ये सारी चीज़ समझ में आ गई होगी, ठीक। ये प्रिंसिपल ऑफ इम्पार्शियलिटी, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बेटा सी राइट। चलते बेटा next question C, next third question बेटा लाते हैं हम लोग थर्ड क्वेश्चन, ठीक। तो ये चीज़, ठीक, third number, third number question सभी लोग पढ़ पा रहे हैं। थर्ड नंबर देखिए, थर्ड नंबर क्या लिखा हुआ है, ठीक। थर्ड नंबर क्वेश्चन बेटा लिखा हुआ है, which of the following is not a characteristic of effective mathematics pedagogy. निम्नलिखित में से कौन सा प्रभावी गणित शिक्षा शास्त्र की विशेषता नहीं है, ठीक। तो इसमें ऑप्शन ए है बेटा, रोजमर्रा के अनुभवों के साथ संबंध बनाना, एकल अवधारणा के लिए विभिन्न शिक्षण शिक्षण रणनीतियों का उपयोग करना, एक नई अवधारणा पेश करते समय सख्त नियमों का पालन करना, छात्रों की त्रुटियों के फोकसिंग पैटर्न, ठीक। तो इसमें या इंग्लिश में अगर पढ़ पाएँ तो making connections with everyday experiences, using various teaching learning strategies and for a single concept, following strict time rules when introducing a new concept, ठीक, ये सारे हैं। तो इसमें बेटा क्या होता है, रोज़मर्रा के अनुभव हम लोग संबंध करते हैं, एकल अवधारणा के विभिन्न शिक्षण रणनीतियों का भी उपयोग करते हैं, एक नई अवधारणा को पेश करते समय सख्त नियमों का पालन करना, मीन्स ऑप्शन सी, ये शिक्षण शास्त्र की विशेषता नहीं है। क्या मतलब हम एक स्पेशली कोई भी एक नई कॉन्सेप्ट लेकर आ रहे हैं तो क्या नई कॉन्सेप्ट के लिए हम लोग उसके लिए सख्त नियमों का पालन करेंगे? तो इसका बेटा ऑप्शन हो जाएगा, इसका ऑप्शन हो जाएगा सी राइट, ठीक, सबको क्लियर हो गया, ऑप्शन हो जाएगा सी राइट, ठीक, सबको समझ में आ गया, तो ऑप्शन लगा देंगे सी, ठीक। एक नई अवधारणा पेश करते समय सख्त नियमों का पालन करना, सबको समझ में आ गया होगा। चलते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन पर अब, ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, question number four. Question number four बेटा देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर को ध्यान से देखेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर लिखा हुआ है, क्वेश्चन नंबर फोर लिखा हुआ है, how will you cater to the needs of visually challenged students of your classroom in inclusive school. आप एक समावेशी स्कूल में अपने छात्र के नेत्रहीन नेत्रहीन छात्रों को कैसे ज़रूरतों को पूरा करेंगे? ये क्वेश्चन आप अगर आंसर दे पा रहे हो तो दीजिए, कमेंट में करिए। A B C D option क्या है? ए लिखा है उन्हें अभ्यास करने के लिए अतिरिक्त समय प्रदान करेंगे, बी ऑप्शन है उन्हें उच्च प्राप्तकर्ताओं के साथ बैठेंगे। सी ऑप्शन है वैकल्पिक शिक्षण शिक्षण विधियों और संसाधनों का उपयोग करेंगे, ठीक, उन्हें विशेष शिक्षक के पास भेजेंगे। तो बेटा इसका ऑप्शन आई थिंक सभी लोग क्लियर कर पा रहे होंगे, ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका सी बेटा। देखो इसमें ये भी है, provide them extra time for practice, make them sit with high achievers, use alternate teaching learning methods and resources, send them special educator. तो बेटा इसमें क्या है, उसमें लिखा है, लिखा है वैकल्पिक शिक्षण शिक्षण विधियों और संसाधनों का उपयोग करें। तो मीन्स इसका ऑप्शन हो जाएगा बेटा सी राइट। ऑप्शन क्या हो जाएगा बेटा इसका सी राइट, इसका ऑप्शन हो जाएगा सी राइट। वैकल्पिक मीन्स डिफरेंट टाइप्स के हम लोग टीचिंग सोर्सेज का उपयोग करेंगे, means option C. Teaching sources जब अलग अलग लाएँगे, टीचिंग लर्निंग सोर्सेज लाएँगे बेटा, तो सारे बच्चों को सभी बात क्लियर हो पा रही, ठीक। टीचिंग सोर्सेज जब हम अलग अलग लाएँगे तो टीचिंग सोर्सेज अलग अलग करने से ये क्या हो जाएगा कि संसाधनों का उपयोग करके हम लोग बच्चों को ज़रूरतों को पूरा कर पाएँगे। सबको क्वेश्चन नंबर फोर क्लियर हो गया, सारे बच्चों को समझ में आ रहा? कमेंट करिए बेटा, हाँ कमेंट किया है, ठीक, ओके, तो बढ़िया। सी नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, राइट हो जाएगा बेटा, ठीक। आगे चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव पर, क्वेश्चन नंबर फाइव पर, ठीक। क्वेश्चन नंबर फोर फाइव देखिए बेटा क्या लिखा हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा सेट गणित में समस्या सुलझाने के लिए रणनीति है, ठीक, इसमें क्या है, ठीक, किस तरह से। तो इसमें बेटा क्वेश्चन नंबर फाइव में देखो आप इंग्लिश में भी पढ़ पा रहे होंगे, लिखा है which one of the following sets are problem solving strategies in mathematics. तो इसका क्या हो जाएगा ऑप्शन, जैसे लिखा है memorisation, guess and test, drawing. तो बेटा मैथमेटिक्स में ड्राइंग तो आती नहीं, मैथमेटिक्स में ड्राइंग तो आती नहीं, तो ए नंबर ऑप्शन गलत हो जाएगा। B number option trial error drawing memorisation, drawing working back rote learning, चर का उपयोग करके तर्क एवं पैटर्न की तलाश करके, ठीक। और तो इसमें बेटा ऑप्शन नंबर जो डी है वो परफेक्ट लग रहा बिल्कुल, ऑप्शन नंबर डी जो लिखा हुआ है चर का उपयोग करके एक पैटर्न की तलाश करें, ठीक। मतलब बेटा इसमें हम लोग क्या होएगा, एक वेरिएबल यूज़ करेंगे। क्या यूज़ करेंगे, वेरिएबल। तो वेरिएबल क्या होता है कि जैसे कोई इक्वेशन हम लोग बताते हैं वेरिएबल में, कोई एक इक्वेशन यूज करते हैं, जैसे x लिखते हैं, x प्लस वाई लिखते हैं, means x plus y is equal to four, एक वेरिएबल टाइप में सॉल्व करते हैं और एक पैटर्न बनाते हैं, किसी भी रीजनिंग के टाइप का पैटर्न बताते हैं, तो वो भी मैथमेटिक्स का पार्ट होता है बेटा, ठीक। सबको क्लियर हो गया।
तो इसका बेटा ऑप्शन नंबर हो जाएगा डी राइट। ठीक, ऑप्शन नंबर डी राइट, सबको क्लियर हो गया। ठीक, option number D right. Question number five सबको क्लियर हो गया, क्वेश्चन नंबर फाइव सबको क्लियर, ओके। चलते हैं बेटा नेक्स्ट, ये, अ, डी ऑप्शन है reasoning vari-, using variable look for a pattern. ठीक, चलते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर सिक्स पर। ठीक, क्वेश्चन नंबर सिक्स पर चलते हैं। ठीक, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं बेटा। क्वेश्चन नंबर सिक्स लिखा हुआ है the mathematical games and puzzles helps in. ठीक, जो मैथमेटिकल गेम्स होते हैं और पजल्स होती हैं वो हेल्प करती हैं किसमें, गणितीय खेल और पहेलियाँ इसमें मदद करती हैं। गणित के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण विकसित करना और गणित और रोज़मर्रा की सोच के बीच संबंध बनाना। तो गणितीय खेल और पहेलियाँ किस चीज़ में मदद करती हैं, इस चीज़ का ऑप्शन आप बता सकते हो। ठीक है, ऑप्शन सभी लोग बताएं, जो लोग कमेंट कर पा रहे हो कमेंट करिए। ठीक, तो इसमें क्या हो जाएगा बेटा कि इसमें हम लोग Maths में जो बोला गया है कि गणित के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण विकसित करना, ठीक, तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए राइट। क्यों बेटा? क्योंकि कह रहा है गणित और रोजमर्रा की सोच के बीच संबंध बनाना, ये कोई रीज़न बनता नहीं। गणित को सुखद बनाना, ये भी लॉजिकल सा रीज़न नहीं है। समस्या को सुलझाने और कौशल को बढ़ावा देने सही विकल्प का चयन करें, तो उस तरीके से। और इसमें बेटा देखो ये सारी चीज़ें तो आ रही हैं, अब इसके देखो ऑप्शन क्या लिखे हैं, ए लिखा है one two three four, B लिखा है वन टू, सी लिखा है वन फोर, डी लिखा है वन टू थ्री। तो बेटा इसमें क्या हो जाएगा, इसका ऑप्शन हो जाएगा ए राइट, ऑप्शन हो जाएगा इसका ए राइट। ठीक, सभी बच्चों को क्लियर हो पा रहा ये चीज़ें वन टू थ्री फोर, इसमें सारे ऑप्शन क्या हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे, सबको समझ में आ गया होगा। मीन्स गणित के प्रति सकारात्मक दृष्टिकोण विकसित करना, रोजमर्रा की सोच और संबंध बनाना, ये सारी चीज़ें इसमें क्या हो जाएंगी, शामिल हो जाएंगी। ठीक बेटा, तो आ जाते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सेवन पर। क्वेश्चन नंबर सेवन बेटा क्या लिखा है, एक दिए गए आयत और एक समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल समान है। हालांकि कई कक्षा के छात्र, चार का छात्र का कहना है समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल बड़ा है। एक शिक्षक छात्रों को यह समझाने के कैसे मदद कर सकता है, उनके क्षेत्र कैसे समान हो सकते हैं। तो देखो बेटा, इस एक कक्षा चार का छात्र है, A given rectangle or parallelogram have the same area. However, many class fourth students respond the parallelogram has a larger area. How can a teacher help to student understand that their areas are the same? तो ये कैसे बता सकता है? तो इसमें ये चीज़ बता रहा है कि उसके क्षेत्र समान हैं, तो जो कक्षा का छात्र का स्टूडेंट जो है वो बेटा ये चीज़ नहीं समझ पा रहा, इस चीज़ को हमें इस चीज़ को समझाना है। तो कैसे इस चीज़ को समझा पाएंगे कि उसके बारे में देखो क्वेश्चन फिर से पढ़ पा रहे होंगे, लिखा है a given rectangle and a parallelogram have the same area, however many fourth class student. Means यहाँ पर बात क्या वो कहना चाहता है कि जो स्टूडेंट है वो एक पैरेललोग्राम बनाता है, और एक रेक्टेंगल दोनों चीज़ें बनाता है, तो वो इन दोनों में डिफरेंस नहीं समझ पा रहा है, वो इसमें नहीं बता पा रहा डिफरेंस, डिफरेंस नहीं बता पा रहा बेटा, ठीक, डिफरेंस नहीं बता पा रहा। तो डिफरेंस ना बता पाने पर क्या हो रहा है कि उनके क्षेत्र समान है, ये कैसे बताया जाएगा? तो ये बताने के लिए बेटा इसमें ऑप्शन होगा बी नंबर, ए भू आकृति का उपयोग करके। मीन्स इंग्लिश में जब इसको आप पढ़ोगे तो ज़्यादा समझ में आएगा। इंग्लिश में लिखा हुआ है यूजिंग अ जियो बोर्ड बेटा, यूजिंग स्केल भी नहीं होगा, यूजिंग अ जियो बोर्ड होगा, using a graph paper, paper folding कोई जरूरी नहीं। तो बी नंबर ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा बेटा, यूजिंग अ जियो बोर्ड, क्योंकि जियो बोर्ड जो होता है बेटा, जियो बोर्ड इसका ऑप्शन राइट हो जाएगा, बी नंबर ऑप्शन, ठीक, सबको क्लियर हो जाएगा बी नंबर ऑप्शन, ठीक, यूजिंग अ जियो बोर्ड। तो जियो बोर्ड, अ, क्यों होता है, क्योंकि जियो बोर्ड में हम लोग सारी चीज़ें समझा पाते हैं, ठीक। आ जाते हैं हम लोग बेटा क्वेश्चन नंबर एट पर, ठीक, क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाते हैं, ठीक। क्वेश्चन नंबर एट सभी बच्चे पढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर एट सभी के सामने आ गया है, पढ़िए सारे बच्चे क्वेश्चन पढ़िए। क्वेश्चन नंबर एट बहुत अच्छा क्वेश्चन है और समझ पा रहे होंगे सभी लोग, ठीक। एक मिनट देखिएगा, क्वेश्चन नंबर एट पढ़िए। क्वेश्चन नंबर एट देखिए बेटा क्या लिखा हुआ है, लिखा है गणित कक्षा में दृष्टिबाधित के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग सीखने के संसाधनों के रूप में किया जा सकता है। जैसे ऑप्शन ए लिखा है टेलर का अबेकस, अंश किट संख्या chart, number chart, computer, geo board, Taylor का abacus, computer, geo board, computer, number chart और जियो बोर्ड, ठीक। तो इसमें सारी चीज़ें शामिल आती हैं। तो इसमें हम लोग जो इसका ऑप्शन सुटेबल आता है वो ऑप्शन आता है सी, टेलर का अबेकस, कंप्यूटर और जियो बोर्ड, क्योंकि कंप्यूटर का यूज़ करते करते हैं बेटा, टेलर अबेकस यूज़ करते हैं, जियो बोर्ड यूज़ करते हैं। अबेकस आप लोगों ने देखा होगा कि जो लेबोरेटरी में जैसे छोटे बच्चों के क्लासेस में क्या होता है कि जैसे पिंस में डालकर उसको बताते हैं, जैसे नंबर काउंट करके बताते हैं, तो वो सारी चीज़ें इसमें बेटा क्या हो जाती हैं, शामिल हो जाती हैं। सबको क्लियर हो रहा, तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बेटा सी, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका, ठीक, टेलर का अबेकस, कंप्यूटर और जियो बोर्ड, ठीक। मीन्स इसमें हम लोग ये चीज़ भी ऑप्शन इसका जो है आ, ये वाला भी लगा सकते हैं, वो सारी चीज़ें इसमें लगा सकते हैं, ठीक। एक मिनट, क्वेश्चन नंबर एट, हम्म, ये बेटा इसका ऑप्शन हो जाएगा सी, टेलर अबेकस, कंप्यूटर और geo board, means option number C. सबको क्लियर हो गया, ऑप्शन नंबर सी लगा देंगे। आ जाएंगे क्वेश्चन नंबर नाइन पर बेटा, क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, ठीक। क्वेश्चन नंबर नाइन बेटा, क्वेश्चन नंबर नाइन देखो क्या लिखा हुआ है, सब लोग पढ़ पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन लिखा हुआ है, आ, प्राथमिक कक्षा के छात्रों को माप पढ़ाने के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? Which of the following statement true in the context of teaching measurement to primary class students? बेटा बहुत इंपॉर्टेंट। अब इसमें क्या है, इसका ऑप्शन नंबर होगा ए। तो ए क्यों होगा, ए क्यों होगा? क्योंकि जैसे बताया गया मानक उपायों के बाद गैर मानक उपायों का पालन किया जाना चाहिए। मतलब क्या है कि जैसे मानक उपाय क्या है, जैसे पहले बच्चे को हमने एक पढ़ाने के संदर्भ में कोई चीज़ बता रहा है, जैसे एक बॉटल ले लेते हैं, बॉटल में एक लीटर की बॉटल है, उसको पूरा पानी उसमें चार गिलास डाल दिए तो वो बॉटल पूरी भर गई। तो अब बच्चा भी ये जानता है नॉन स्टैंडर्डाइजेशन, मतलब गैर मानक रूप जानता है कि वो मतलब उसने ये नाप नहीं जानी कि उसमें कितना लीटर पानी आ रहा, उसने ये बता दिया कि हम लोग इसमें चार गिलास पानी डाल देते हैं तो इसमें पानी पूरा भर जाता है, ठीक। लेकिन जब वो कुछ समय बाद मानक उपायों को जानेगा और मतलब स्टैंडर्ड चीज़ों को जानेगा तो उससे वो ये जान जाएगा कि उस ग्लास, उस बॉटल को किस तरीके से भरा जा सकता है, मीन्स स्टैंडर्ड मेजर्स कैसे किए जा सकते हैं। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए राइट, और बी ऑप्शन गलत होगा क्योंकि गैर मानक उपाय केवल गैर मानक से बच्चा नहीं समझ पाएगा, अमानक उपायों का उपयोग से भी नहीं समझ पाएगा। और ये चौथा ऑप्शन है मानक उपायों का पालन गैर पालन मानक उपायों द्वारा किया जाना चाहिए, ये भी ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा बेटा। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए राइट, सबको समझ में आ रहा होगा, ऑप्शन हो जाएगा ए राइट, ठीक। मानक उपायों के बाद गैर मानक उपायों का पालन किया जाना चाहिए, option A, non standard measures through standard measures. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, लगभग लगभग कई बार पूछा गया है एग्जाम्स में और रिपीट भी होता है कई बार, ठीक है। ओके, सबको क्लियर हो गया होगा, ठीक। ये सबसे पहले हम लोग बच्चे को मानक चीज़ें बताएं, उसके बाद गैर मानक उपाय, मतलब गैर मानक चीज़ें पढ़ाने के संदर्भ में ये सारी चीज़ें छात्रों के लिए बहुत उपयोगी होती हैं और सबको मतलब बच्चे को हम छात्र को क्लियर करा सकते हैं, ठीक है। ओके, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, question number ten. Question number ten बेटा लिखा हुआ है, सबको क्लियर हो रहा होगा। क्वेश्चन नंबर टेन लिखा है, संख्याओं के संदर्भ में प्राथमिक प्राथमिक कक्षा के बच्चे यानी आठ से नौ वर्ष की आयु के बच्चे जो हैं निम्नलिखित में से कौन सा सेट पूरा करने में सक्षम रहते हैं? सीरिएशन, रिवर्सिबिलिटी, प्रॉपर रीजनिंग और सीरिएशन, क्लासिफिकेशन, प्रोपोर्शनल रीजनिंग और सीरिएशन, क्लासिफिकेशन, रिवर्सिबिलिटी और क्लासिफिकेशन, प्रोपोर्शनल रीजनिंग। बेटा इसमें जो ऑप्शन बोर्ड ने इसका माना है वो ऑप्शन बेटा है ए इसका राइट।
ऑप्शन ए राइट है, लेकिन अकॉर्डिंग टू मी मैं जो चेंज करके इसमें बोलना चाहता हूँ वो इसमें बेटा क्या है, मेरे अकॉर्डिंग इसका ऑप्शन सी होना चाहिए। सीरिएशन, वर्गीकरण और उत्क्रमण, क्लासिफिकेशन भी होता है, रिवर्सिबिलिटी भी होती है, ये सारी चीज़ें इसमें बेटा होती हैं। सीरिएशन, रिवर्सिबिलिटी, प्रॉपर रीजनिंग। वैसे ऑप्शन अगर ए मान रहे हैं, बोर्ड मान रहा है, तो हम लोगों को फिर ए ऑप्शन ही मानना पड़ेगा। तो बेटा इसका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, सबको क्लियर हो गया, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, सीरिएशन, रिवर्सिबिलिटी और प्रोपोर्शनल रीजनिंग। सबको क्लियर हो गया, ओके, सारे बच्चों को समझ में आ गया बेटा। आज की क्लास यहीं स्टॉप करते हैं, सब लोगों को समझ में आ गया होगा ये सारे क्वेश्चंस। सारे क्वेश्चंस की पीडीएफ आपको मैं लिंक में दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स से हमारे डाउनलोड कर लीजिए और फिर उसके बाद आप इनका दोबारा से रिवीजन कर लीजिए, तो सारे बच्चों को ये फिर से बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों को क्लियर हो जाएगी बेटा। तो आज मैं टेन क्वेश्चंस ही आपको करा रहा हूँ इस पेडागॉजी के सेशन में, और इन क्वेश्चंस को आप कंप्लीट करिए। तो सारे क्वेश्चन I think सबको समझ में आए होंगे। टेन क्वेश्चंस जो मैंने ये करवाए हैं ये सारे क्वेश्चन सबको क्लियर हो गए होंगे, ठीक। ये टेन क्वेश्चन, टेन एमसीक्यू जो क्वेश्चंस हैं ये सारे क्वेश्चन सबको क्लियर हो गए होंगे बेटा। तो आज की क्लास यहीं स्टॉप करते हैं और नेक्स्ट संडे फिर से मैं पेडागॉजी की क्वेश्चंस लाऊंगा और कोशिश करूंगा अब की बार फिफ्टी क्वेश्चन या ट्वेंटी क्वेश्चन लेकर आऊँ, ठीक है। तब तक के लिए thank you, good bye. और आप लोगों को कल की क्लास कंपाउंड इंटरेस्ट की बेटा होगी, तो वो क्लास आप मिस मत करिए और छः पंद्रह पर मिलते हैं कल की क्लास में फिर से। ओके, तब तक के लिए बाय बाय। सभी बच्चे अच्छे से पेडागॉजी तैयार करिए, जितने भी CTET -2020 देना चाहते हैं सारे बच्चे 2020 में टी ट्वेंटी में दो देना चाहते हैं जो, तो CTET की तैयारी कर लीजिए। ओके, तब तक के लिए bye bye, thank you, good bye.